केंद्रिय राजिय मंत्री अश्विनी चौबे पहुँचे भागलपुर, कोशी सिक्षक निर्वाचन छेतर के भाजपा उमीद्वार रंजन कुमार की जमकर की सरहाना भागलपूर के इंद्रे राज्यमंत्री अश्विनी चौबे देराथ भागलपूर पहुंचे भागलपूर के सरकेट हाउस में उन्होंने प्रेस वारता कर कोशी सिक्षक निर्वाचन छेतर से भाजपा उम्मीद्वार रंजन कुमार की जम कर सरहाना की उन्होंने कहा कि इस बार कोशी सिक्षक छेतर में बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है बाजपा सेन लगाएगी और पूरी बहुमत के साथ जीतेगी गयासना तक छेतर के उम्मीद्वार के बारे में उन्होंने बड़ी बात कही है अश्वरी चौबे ने कहा है कि अवदेश नारायन जी के खिलाफ में ऐसे उम्मीद्वार है जो स्वैम कई घोटाले में सम्मिलित है उनके परिवार के लोग जेल भी गए है जिने टिकट मिला है वो संदिग्ध है अवदेश नारायन भारी मतों से जीतने जा रहे है BNP News के लिए भागलपुर से अभिशेक आनन की रिपोर्ट हमें वापस मिलेगा मुझे विश्वास है कि इसमें हमारे प्रिये स्री रंजन जी शिक्षक शेत्र में इसमार स्चेंग लगाएंगे और चुनाओ जीतेंगे इसमें कहीं दोबड़ गयाशनातक में वहाँ गयाशनातक का जो है वो स्री अभधेश नाराहिन सिंग जी जो पहले विहाद दान परसर के सवापती बिला चुके हैं और बहुत लगातार हेक्टिक उलोंने लगाया है और उनके खिलाप ऐसे लोग खड़े हैं जिनका कोहें सिक्चक छोड़ दीजिए उनका ग्रिजर कॉंसेसी में पिछले बार भी वो बहुत बुरी तरह हारे थे और जो स्वेम कई परकार के घोटाले में संदिक्द है उनका और के परिवार का जेल भी जाते रहें उनके पर tejraya को स्वेम कवे संदिक्द है इसे लोग चुलाओं में आगये हैं मुझे लगता है कि वहां से अफ़देश वाव पूरी तरह से हैं मेहां चुलाओं एक 최 conversation सकते हैं हम रिक है हम चुलाओं वहाँ से पूरी तरह से जीते जा रहे हैं और भारी मतों सी जीतेंगे उसी प्रकार से सिक्षक संग में जो लगातार ऐसे लोग खड़े हैं जिनोंने बराबर सिक्षकों के लिए कुछ भी नहीं किया और बराबर जनता देलियू में रह करके उन्होंने बराबर सिक्षकों के खिलाब ही बाता बना